नमस्कार दोस्तों, exam preparation में मैं प्रियंका एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ। समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी 2023 की vacancy के लिए अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, इस चैनल पर लगातार आपके सब्जेक्ट को टॉपिक वाइज कंप्लीट कराया जा रहा है। ये टॉपिक वही लिए गए हैं जिनसे आपके ज़्यादातर प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इस तरह आप छोटे-छोटे टॉपिक ले करके पूरे सब्जेक्ट को कंप्लीट कर सकते हैं। इसके साथ-साथ रात को 9 बजे डेली previous year question की सीरीज़ चल रही है और उस टेस्ट सीरीज़ को सॉल्व करके आप कंटेंट के साथ-साथ आप अपने क्वेश्चन भी प्रिपेयर कर सकते हैं। तो आज हम लोग जो टॉपिक ले रहे हैं वो उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान से है। आप समीक्षा अधिकारी का पेपर दे रहे हो, समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी, या फिर इसके साथ साथ अगर आप यूपी पीसीएस प्री का भी एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, जो कि 2024 का होगा, उन सभी के लिए उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब आप देखेंगे कि जब पिछले वर्ष का प्रश्न मेरे साथ सॉल्व करेंगे, आप देखेंगे उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान से समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी में काफ़ी प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इनमें से कोई भी टॉपिक आप मत छोड़ के जाएं। तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको उत्तर प्रदेश का मानचित्र दिखाना चाहूँगी। मानचित्र है जिसकी ऊपर वाली सीमा यहाँ पर हिमाचल प्रदेश है, उसके बाद उत्तराखंड है, ये हरियाणा से भी घिरा हुआ है, फिर राजस्थान से सीमा साझा करता है, एमपी से, ये एक नेपाल है जो देश है, इससे भी उत्तर प्रदेश अपनी सीमा साझा करता है। उसके बाद अब नीचे आ जाते हैं। अब इनसे जो लगे हुए ज़िले हैं वो भी हमें देखने हैं, पर इससे पहले मैं आपको पूरा मैप क्लियर दिखा दूं। जब आप नीचे की तरफ देखेंगे तो एमपी देखिए, एमपी से सबसे ज़्यादा सीमा साझा कर रहा है, उसके बाद छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार से भी यह सीमा साझा करता है। तो आपको पता होना चाहिए कि उत्तर प्रदेश किन किन राज्यों से और किस देश से सीमा अपनी साझा करता है। तो याद कर लिया आपने, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, एमपी, राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड। ठीक है, अब इसमें 75 ज़िले हैं। एक एक करके मैं आपको सारे ज़िले दिखाती हूँ। तो देखिए सबसे ऊपर दिख रहा है आपको सहारनपुर है, फिर उसके नीचे शामली, मुजफ्फरनगर, बिजनौर, अमरोहा, मेरठ, बागपत है। फिर देखिए दिल्ली से सटे हुए यहाँ पर गाजियाबाद है, फिर गौतम बुद्ध नगर, हापुड़, बुलंदशहर, अमरोहा, संभल, मुरादाबाद, रामपुर, बरेली, पीलीभीत, ये उत्तराखंड की सीमा से सटे हुए डिस्ट्रिक्ट हैं, देखते चलिए। फिर ये रहा बदायूं, अलीगढ़, हाथरस, मथुरा, आगरा, एटा, कासगंज, फिरोज़ाबाद और उसके आगे बढ़ते हैं ये रहा इटावा। इटावा के बाद देखेंगे औरैया है, कन्नौज है, फर्रुखाबाद है, ये कानपुर देहात हो गया। इसी के ठीक नीचे बढ़ते हैं तो जालौन, झांसी और ये ललितपुर, जो कि देखिए तीन तरफ से घिरा हुआ है, ये सीमा बना रहा है दूसरे राज्यों से, है ना। इसी के साथ में देखिए महोबा हो गया, हमीरपुर, बांदा, चित्रकूट और इसी से ऊपर बढ़ेंगे ये रहा प्रयागराज, फिर है कौशाम्बी, फतेहपुर, कानपुर नगर और कानपुर देहात, ये हो गए। इसके साथ साथ ये रहा रायबरेली, उन्नाव, लखनऊ देख लीजिए, हरदोई, और यहाँ पर हरदोई के पास ये देखिए कन्नौज। ऊपर बढ़ते हैं, देखिए ये रहा खीरी और इसी के पास ये रहा शाहजहाँपुर, सीतापुर, बहराइच। अब देखिए नेपाल से कौन-कौन अपनी सीमा साझा करते हैं, इस तरह से प्रश्न बनते हैं। अभी मैं सिर्फ आपको एक मैप में दिखा दे रही हूँ 75 डिस्ट्रिक्ट, फिर एक एक करके मैं सारी चीज़ें आपको क्लियर करूँगी। फिर देखिए ये रहा श्रावस्ती, बलरामपुर, गोंडा, बाराबंकी, अमेठी, अयोध्या, बस्ती, सिद्धार्थनगर, ये संत कबीर नगर है, महाराजगंज, गोरखपुर, कुशीनगर, देवरिया, अंबेडकर नगर यहाँ पर है। फिर इसके नीचे गोरखपुर के नीचे देखिए आजमगढ़, मऊ हो गया, बलिया, गाजीपुर, चंदौली, वाराणसी, जौनपुर, भदोही, मिर्ज़ापुर, ठीक है, नीचे सोनभद्र। तो ये सारे 75 ज़िले हैं, आपको इन सभी को देख लीजिए क्योंकि इससे आपको एक आइडिया रहेगा कि किधर एरिया की किस डिस्ट्रिक्ट की बात हो रही है। जैसे अभी मैंने बोल दिया कि सिद्धार्थनगर, तो अगर आपको मैप में दिखा होगा सिद्धार्थनगर ये रहा, तो आप तुरंत आइडिया लगा लेंगे कि कहाँ पर बात हो रही है, कौन सा पूर्वी जिला है, कौन सा पश्चिमी जिला है। तो इस तरीके से आप मैप में देख लिए हैं कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं और मैं मैप के साथ ही जब आगे बताऊंगी कि कौन-कौन से पड़ोसी राज्य हैं और उनसे कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट सीमा साझा करते हैं, वो उस वाले टॉपिक में हम लोग क्लियर करेंगे। अभी तो सबसे पहले सामान्य जानकारी देखते हैं। उत्तर प्रदेश की अगर बात करें तो ये जनसंख्या के दृष्टिकोण से देश का सबसे बड़ा राज्य है। अब 2011 की जनगणना के अनुसार देखा जाए तो देश की जो कुल जनसंख्या उसका 16.6% जो जनता है वो यूपी में रहती है। प्रश्न पूछा जाता है तो भारत की कुल जनसंख्या का 16.6% जो जनसंख्या है वो सिर्फ उत्तर प्रदेश में रहती है। और फिर बात करते हैं इसकी अर्थव्यवस्था, ये मूलतः कृषि पर आधारित है। प्रदेश की कुल जनसंख्या का लगभग 77.7% मतलब 77.7% जो ग्रामीण क्षेत्र में निवास करती है इसकी जनसंख्या। तो अगर आपसे पूछा जाए कि उत्तर प्रदेश की कुल कितनी जनसंख्या ग्रामीण है तो आप बताएंगे 77.7%। यद्यपि प्रदेश के कर राजस्व में कृषि क्षेत्र का बहुत बड़ा योगदान अपेक्षाकृत यहाँ पर कम है। प्रदेश के कर करेतर राजस्व में मुख्य रूप से नगरीय क्षेत्र का योगदान होता है। उत्तर प्रदेश का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल अगर आप याद रखें तो यहाँ पर दो सौ चालीस दशमलव नौ तीन लाख हेक्टेयर है, जिसमें से एक सौ अट्ठासी दशमलव चार शून्य लाख हेक्टेयर भूमि कृषि योग्य है। अर्थात जो कुल क्षेत्रफल वो तो दो दो सौ चालीस दशमलव नौ तीन लाख हेक्टेयर है कुल क्षेत्रफल। अब इसमें से अगर आपको याद रखना है कृषि योग्य भूमि कितनी है तो वो है एक सौ अट्ठासी दशमलव चार शून्य लाख हेक्टेयर। अब इसमें से जो एक सौ पैंसठ दशमलव चार दो लाख हेक्टेयर है इस पर कृषि कार्य होता है, मतलब ये तो कृषि योग्य भूमि है जो दी गई है, लेकिन कितने पे कुल कृषि होती है उसके लिए आपको याद रखना है एक सौ पैंसठ दशमलव चार दो लाख हेक्टेयर। ठीक है, तो ये आपको कुछ डेटा है, सामान्य जानकारी है, ये याद रखनी है।
अब बात करते हैं अंग्रेजी शासनकाल से उत्तर प्रदेश के विभिन्न नाम। पहले से इसका नाम उत्तर प्रदेश नहीं था, पहले बंगाल के अधीन था, धीरे धीरे इसमें परिवर्तन होता गया और इसके नाम में भी चेंजेस होते गए। तो सबसे पहले बात करते हैं 1775 से 1833 के समय यह प्रांत क्या था, बंगाल के अधीन था, अर्थात प्रेसिडेंसी ऑफ फोर्ट विलियम के अधीन था। 1834 में यह एक गवर्नर हैं चार्ल्स थियोफिलस मेटकॉफ, इनके अधीन कर दिया जाता है बंगाल से अलग करके। अब इसका जो मुख्यालय है या राजधानी याद रखिए इलाहाबाद बनाई गई और इस प्रांत का नाम जो बदला गया वो रखा गया आगरा प्रेसिडेंसी। बाद 1836 में अब इसमें क्या किया जाता है, इसके नाम में बदलाव, इसका नाम हो जाता है नॉर्थ वेस्टर्न प्रोविंसेस और इसकी राजधानी अब इलाहाबाद से बदल करके क्या करी गई, आगरा कर दी गई। 1856 की बात करें तो अवध जो है वो अंग्रेजी राज्य में मिला लिया जाता है, ये आप हिस्ट्री में पढ़ रहे हैं। Major general sir James Outram जो होते हैं ये चीफ कमिश्नर होते हैं और इनके अधीन रख दिया जाता है। अब अठारह में क्या होता है, इस प्रांत की राजधानी अब आगरा बनी थी ना इलाहाबाद बदलकर, अब ये फिर से इलाहाबाद स्थानांतरित कर दी जाती है। कब, अठारह सौ अट्ठावन में। 1877 में देखेंगे अब ये अवध के ज़िले को नॉर्थ वेस्टर्न प्रोविंसेस में मिला दिया जाता है और इसका नाम बदल के क्या किया जाता है, North Western Provinces and Awadh. ठीक है, अब 1902 की बात करें तो इस प्रांत का नाम United Provinces of Agra and Awadh रखा गया। उन्नीस सौ सैंतीस में इसका नाम यूनाइटेड प्रोविंसेस रखा गया। और उन्नीस सौ उनचास की बात करें तथा बनारस स्टेट मिला लिए जाते हैं। 1950 में अब इस प्रांत का नाम, यहाँ पर आपको बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट दिया गया, यही याद रखना है, 24 जनवरी 1950। क्या याद रखना है आपको, 24 जनवरी 1950 को इसका नाम उत्तर प्रदेश रखा जाता है। और 2000 में उत्तर प्रदेश से उत्तरांचल प्रांत को अलग करके उत्तराखंड राज्य की स्थापना की जाती है। ठीक है, इससे कुछ जिले अलग करके उत्तराखंड बनाया जाता है। आपको याद यहाँ पर क्या क्या रखना है, सबसे पहले स्टार्टिंग में बंगाल के अधीन था, फिर जहाँ जहाँ इसके नाम चेंज हो रहे हैं उनको याद रखिए सिर्फ कि पहले देखिए इसका नाम 1836 में क्या रखा गया, नॉर्थ वेस्टर्न प्रोविंसेस। ठीक है, और राजधानी यहाँ पर इलाहाबाद से आगरा, सबसे पहले 1834 में इसकी राजधानी इलाहाबाद थी, ऐसे आपको याद रखना है। फिर अठारह सौ छप्पन में इसमें आपने देखा कि जेम्स आउट्रम क्या करते हैं, इसको अवध को अंग्रेजी राज्य में मिला लेते हैं। अठारह सौ अट्ठावन में फिर राजधानी स्थानांतरित हो रही है, वो याद रखिए। इसी तरह अब फिर इसके नाम में चेंज होता है, अब अठारह सौ सतहत्तर, उन्नीस सौ दो और उन्नीस सौ सैंतीस, इसको याद करिए यहाँ पर क्या क्या नाम रखे गए। उसके बाद ठीक आ जाइए आप 1950 में, 24 जनवरी 1950 को इसका नाम क्या रखा गया, उत्तर प्रदेश। चलिए अब देखते हैं उत्तर प्रदेश का नाम, इसका चिन्ह क्या है, इसकी राजधानी क्या है और इसका गठन कब होता है। तो अभी हम लोगों ने याद किया है उत्तर प्रदेश नाम से इसके राज्य का जो गठन हुआ है उत्तर प्रदेश का, वो हुआ है 24 जनवरी 1950 को। उसके बाद देखिए राज्य का पुनर्गठन कब हुआ, 1 नवंबर 1956 को। और राज्य का विभाजन होता है 9 नवंबर 2000 को, जब 13 जिले काटे जाते हैं और इनको काट कर एक नया राज्य बनाया जाता है उत्तराखंड। अब बात करते हैं इसकी राजकीय भाषा क्या है, वह है हिंदी। अब ये हिंदी इसकी राजकीय भाषा कब बनी वो याद रखिए अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस से, और जो उर्दू है वो 1989 से इसकी भाषा बनती है। तो राजभाषा आप देखिए राजकीय भाषा हिंदी है सबसे पहले, और उसमें आपको याद रखना है ये उन्नीस सौ सैंतालीस से क्या है राजभाषा बनती है। फिर राजकीय पशु याद कर लीजिए, बारहसिंगा है, राजकीय पक्षी है सारस या क्रौच, राजकीय वृक्ष है अशोक, राजकीय पुष्प है पलास या फिर टेसू। और राजकीय चिन्ह याद रखिए, बहुत बार पूछा गया है प्रश्न, एक व्रत में दो मछली बनी है, एक तीर धनुष है, और इसको अधिकृत किया गया था या स्वीकृत किया गया था 1938 में। राजकीय खेल कौन सा है? हॉकी। एक बार फिर से रिवाइज कीजिए, उत्तर प्रदेश नाम से इस राज्य का गठन होता है 24 जनवरी 1950, राज्य का पुनर्गठन होता है 1 नवंबर 1956, राज्य का विभाजन होता है 9 नवंबर 2000 को, राज्य की भाषा हिंदी है और हिंदी के साथ साथ उर्दू को एक्सेप्ट किया गया है 1989 से और हिंदी को 1947 से। राजकीय पशु बारहसिंगा, राजकीय पक्षी है सारस या क्रौच, राजकीय वृक्ष है अशोक, राजकीय पुष्प है पलास या फिर टेसू। और राजकीय चिन्ह क्या हो जाता है? एक व्रत में दो मछली बनी है, एक तीर धनुष है, जिसको 1938 में स्वीकृत किया गया था और राजकीय खेल है हॉकी। यहाँ तक हमने उत्तर प्रदेश का एक सामान्य परिचय देखा है, जिसमें मैंने आपको 75 ज़िले बताए हैं और किनसे किनसे सीमा साझा करता है ये उत्तर प्रदेश अन्य राज्यों से, वो भी मैंने आपको क्लियर किया है। इसके साथ साथ आपको इसका नाम कैसे परिवर्तन होता जाता है और एक सामान्य सी जानकारी। इसके आगे की क्लास हम नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे, जिसमें मैं आपको UP GK धीरे धीरे करके टॉपिक वाइज ही कंप्लीट कराती चलूँगी और पूरा UP GK आपका कंप्लीट हो जाएगा। ऐसे ही और वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।